27 जुलाई 2014 को उत्री इसराइल के मजदाल शम्स इलाके में एक फुटबॉल ग्राउन पर एक बड़ा रॉकेट अटैक हुआ था इस हमले में 12 बच्चों की जान चली गई थी जबकि 44 से ज्यादा लोग घायल हुए थे इसराइली सेना ने इस हमले का आरोब सीधे तोर पर हिजबुला पर लगाया था यहां तक कि अमेरिकी खूफिया एजिंसी ने भी अपनी रिपोर्ट में इस बात की पुष्टी कर दी थी कि रॉकेट लेबनान की तरफ से दागे गए थे हाला कि फुटबॉल ग्राउंड के आसपास इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम आयरें डोम के तैनात होने का दावा किया गया था और हिजबॉल ने इस आरोप से अपना पला ज़ाड़ते हुए कहा था कि ये धमाका आयरें डोम की इंटरसेप्टर मिसाइलों के धमाके से हुआ था लेकिन इस सब के बीच बड़ी बात ये थी कि मजदाल शम्स उत्तरी इसराइल का वो इलाका है जिसे हिजबॉल ला कबजे वाला सीरियन गोलन हाइट्स मानता है 1967 से ये इलाका इसराइल के पास है और यहाँ पर डूरूज अर्बों की आबादी रहती है और इसराइली सेटलर्स यहाँ पर अलपसंख्यक हैं और मजदाल शम्स हमले ने इसराइल को बूरी तरहा से हिला कर रख दिया है जिसकी वाजा से इसराइली पीएम बेंजमिन नेतनियाहू अपना अमेरिकी दोरा बीच में ही अधूरा छोड़कर अब मजदाल शम्स पहुँचे तो उनका यहाँ पर बहुत तगड़ा विरोध हुआ है दरसल नेतनियाहू स्थानी नेताओं के साथ घटना स्थल का दोरा कर रहे थे तब ही डूरूज लोगों की एक भीड इस मैदान के बाहर काले कपड़ों में खड़ी दिखाई दी और जैसे ही नेतनियाहू यहाँ पहुँचे यह भीड हीब्रू भाशा में नेतनियाहू वापस जाओ के नारे लगाने लगी और तो और यह भीड वहाँ लगे बैरिकेट्स को तोड़ कर नेतनियाहू के करीब जाने की कोशिश कर रही थी और इस भीड में कई लोग नेतनियाहू को हत्यारा तक कह रहे थे और उनसे वहाँ से जाने की मांग करने लगे जबकि कुछ लोग नेतनियाहू को युद्ध अपराधी भी कह रहे थे आपको बता दे कि नेतनियाहू ने इस भीड को लेकर कोई प्रतिकरिया नहीं दी बलकि हिजबुला के इस हमले का कड़ा जवाब देने का वादा फिर से दोराया नेतनियाहू ने यहाँ पर हिजबुला को लेकर एक बड़ा बयान दिया जिसमें उन्होंने इस अटैक का आरोब सीधे हिजबुला पर लगाया नेतनियाहू ने कहा कि हिजबुला ने इरान की मदद से यहां पर इरानी रॉकेट फायर किये थे जिसने बारा मासूम बच्चों की जान ले ली आपको बता दे कि इस हमले के बाद से हिजबुला लगातार ड्रूज अर्बो को इसराइल के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश कर रहा है और यही वज़ा है कि हिजबुला ने इस हमले के आरोब से पल्ला जाड़ लिया है वही नेतनियाहू बार बार कह रहे हैं कि ड्रूज और इसराइली भाई भाई हैं और इसराइल उनकी तरफ आज, कल और हमेशा के लिए खड़ा रहेगा और इस सब के बीच बड़ी बात यह है कि 8 अक्टूबर 2023 के बाद से हिजबुला लगातार उत्तरी इसराइल पर हमले कर रहा है लेकिन इन हमलों के दौरान दोनों ही पक्ष पून युद्ध के हालातों से बचते रहे हैं लेकिन मजदाल शम्स में हुए हमले के बाद से दोनों के बीच तनाव अपने चरम पर पहुँच गया है कर दोनों हमले कर दोनों है